हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka_Arya आप सबका आपके अपने चैनल let's start study में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए ctet एग्जाम के लिए junior level science की क्लास लेके आऊँ। जैसा कि आप सबको पता है कि ctet एग्जाम का आपको जो ऑफिशियल सिलेबस मिला है उसमें साइंस के टॉपिक दिए गए। आपको साइंस के लिए इन्हीं सारे टॉपिक को पढ़ना है, लेकिन इन सारे टॉपिक को पढ़ना कैसे है, तो इन सारे टॉपिक को आपको एनसीईआरटी बेस्ड पढ़ना है, क्योंकि आप सबको पता है कि आपके ctet एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे थे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी सीक्वेंस में हम आपका टेंथ टॉपिक जो तारे व सौर मंडल के बारे में पढ़ रहे थे, इसका पार्ट वन आपको दिया जा चुका है। आज हम इसके पार्ट टू के बारे में पढ़ेंगे। अगर अभी तक आपने इसका पार्ट वन या इससे पहले के वीडियो नहीं देखे तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से जाइए, वहाँ से जाके सारे वीडियो देख लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सबको पता है कि हमारे चैनल पे ctet एग्जाम के लिए सीडीपी की, मैथ की, हिंदी की, साइंस की, ईवीएस की, ईवीएस पेडागॉजी, मैथ पेडागॉजी सारी क्लासेस चल रही हैं। जब आप, अ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके पास वीडियो के रेगुलर वे पे नोटिफिकेशन आता रहेगा, जिससे आपकी कोई भी क्लास मिस नहीं होगी और अपने ctet एग्जाम के प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए आज हम पढ़ते हैं आपका जो टॉपिक है तारे व सौर मंडल का पार्ट टू। जैसे इसके पहले टॉपिक में आपने पढ़ा कि तारे क्या होते हैं, सौर मंडल क्या होते हैं, सौर परिवार में कौन-कौन से होते हैं, फिर मैंने आपको बताया था ग्रह होते हैं, उपग्रह होते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे प्रमुख ग्रह कौन-कौन से हैं, उल्का पिंड क्या है, उच्छलता पुच्छल तारा क्या है, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि इस टॉपिक से आने वाले सारे क्वेश्चन को आप इजी वे पे सॉल्व कर सकें। तो चलिए हम पढ़ते हैं प्रमुख ग्रह। जैसे मैंने आपको बताया था सूर्य से बढ़ती दूरी के अन-, अनुसार ग्रह का क्रम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। ये क्या सूर्य से दूरी के आधार पर ग्रहों का क्रम है। तो एक एक ग्रहों के बारे में पढ़ लेते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है ctet एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है, उनके उपनाम से संबंधित या उनके कुछ प्रमुख गुण हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं बुध के बारे में। तो बुध ये क्या ग्रह, बुध जो है ना सूर्य के सबसे समीप स्थित ग्रह है। इस पॉइंट को याद रखना है कि कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे समीप स्थित है, तो कौन सा आपका बुध। बुध के बाद शुक्र, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये आपका सीक्वेंस है। तो अगर कभी क्वेश्चन पूछता है कि सबसे सूर्य के समीप स्थित कौन सा ग्रह है, तो आपका कौन सा बुध है। अब बुध के बारे में आपके एनसीईआरटी के बुक में जैसे इमेज दी हुई है और ये फैक्ट लिखे हुए हैं, तो चलिए पढ़ लेते हैं बुध के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके एनसीईआरटी के बुक में क्या है। कह रहा बुध ग्रह सूर्य से निकटतम ग्रह है और ये हमारे सौर परिवार का लघुत्तम ग्रह है। इस पॉइंट को याद रखना है। अगर पूछते हैं सौर परिवार का लघुत्तम ग्रह किसको कहते हैं, तो किसको कहते हैं, बुध को कहते हैं। और बुध सूर्य के अ-, अत्यधिक निकट है।
अतः अधिकांश समय तक सूर्य की चकाचौंध में छिपा रहने के कारण इसका प्रेक्षण करना अत्यंत कठिन होता है। यद्यपि सूर्योदय से तुरंत पूर्व अथवा सूर्यास्त के पश्चात इसे क्षितिज पर देखा जा सकता है। अतः यह वही दिखाई देता है जहाँ वृक्षों अथवा भवनों द्वारा क्षितिज को देखने में कोई बाधा नहीं होती है। अब इस देखो याद रखना, सूर्य का क्या होता है, पहली बात तो क्या है, बुध जो ग्रह है सूर्य के सबसे पास स्थित है। अब जो सूर्य के सबसे पास स्थित है, जो सूर्य की रेज है, उसकी चकाचौंध, उसकी किरणें से अधिकतर ढका रहता है, तो इसलिए सामान्यतः ये हमें नहीं दिखाई देता। लेकिन अगर इसे देखना है तो कब देख सकते हैं, सूर्योदय के समय या सूर्यास्त के समय इसको हम देखा जा सकता है। किसको, बुध को। इसके अलावा बुध का अपना कोई उपग्रह नहीं, इस पॉइंट को याद रखना है। बुध से रिलेटेड तीन पॉइंट याद रखना है। पहला, ये सूर्य के सबसे समीप स्थित है, सौर परिवार का सबसे लघुत्तम ग्रह, ग्रह है और बुध का अपना कोई उपग्रह नहीं है। जैसे क्या होता है, बहुत सारे ग्रहों के अपने उपग्रह होते हैं ना, तो बुध एक ऐसा उपग्रह है जिसका अपना कोई उपग्रह नहीं है। तो इस तरह से आपने बुध के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट जाने। अब चलिए हम पढ़ते हैं शुक्र के बारे में। शुक्र यह ग्रह पृथ्वी के सबसे समीप स्थित है। तो अगर पूछते हैं ऐसा कौन सा ग्रह है जो पृथ्वी के समीप स्थित है, तो कौन सा है, सूर्य। सूर्य को भोर या सांझ का तारा भी कहते हैं, लेकिन वास्तव में यह ग्रह है, तारा नहीं है, लेकिन ये बहुत चमकीला होने के कारण इसे भोर का तारा या सांझ का तारा भी कहते हैं। और शुक्र का भी अपना कोई उपग्रह नहीं है, जैसे बुध का कोई भी उपग्रह नहीं, इसी प्रकार शुक्र भी एक ऐसा ग्रह है जिसका अपना स्वयं का कोई भी उपग्रह नहीं है। अब चलिए पढ़ लेते हैं आपके एनसीईआरटी की बुक में शुक्र के बारे में क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए गए हैं। ठीक है, कह रहा है कि ग्रहों में शुक्र पृथ्वी का निकटतम पड़ोसी है। कह रहा है ग्रहों में अगर कहेगा पृथ्वी का निकटतम पड़ोसी पड़ोसी कौन सा है, तो कौन सा आपका शुक्र है। और ये सबसे अधिक चमकीला ग्रह भी है, इस पॉइंट को याद रखना है। अगर कभी पूछते हैं कि सौर परिवार का सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है, तो कौन सा, सूर्य, शुक्र है। इसीलिए शुक्र को और आप किस उपनाम से जानते हैं, भोर का तारा या सांझ का तारा के नाम से। कभी-कभी शुक्र पूर्वी आकाश में सूर्योदय से पूर्व दिखाई देता है, कभी-कभी सूर्यास्त के तुरंत पश्चात ही क्या होता है, पश्चिमी आकाश में दिखाई देता है। कह रहे कभी-कभी क्या होता है, सूर्यास्त के बाद क्या होता है, पश्चिम में दिखाई देते हैं, और कभी-कभी क्या होता है, सूर्योदय से पूर्व ही दिखाई देते हैं। तो कह रहे ऐसा क्यों होता है? अब देखिए इसका आंसर दे रहा है ऐसा क्यों होता है। ये प्राय प्रभात तारा, प्रातः तारा या संध्या तारा भी कहते हैं, लेकिन वास्तव में क्या है कि कोई तारा नहीं है, इस पॉइंट को याद रखना है। इसे आप उपनाम देते हैं भोर का तारा या सांझ का तारा, जबकि शुक्र है कि आपका एक प्रकार का ग्रह है और शुक्र का अपना कोई उपग्रह नहीं है। इसकी अपने अक्ष पर घूर्णन गति कुछ असाधारण है, यह पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है, इस पॉइंट को याद रखना है। कई बार पूछ लेते हैं कि कौन सा ऐसा उपग्रह है जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है, तो शुक्र है। इसके अलावा एक और उपग्रह है जिसके बारे में अभी आप पढ़ेंगे। ये दो ऐसे उपग्रह हैं जो क्या करते हैं, पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं। बाकी जबकि बाकी कैसे होते हैं, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर करती है। जैसे पृथ्वी है, पृथ्वी कैसे घूर्णन करती है, पृथ्वी कैसे करती है, पश्चिम से पूर्व की ओर गति करती है।
अब चलिए हम आगे पढ़ लेते हैं। ये जैसे शुक्र की कलाओं के बारे में दिखाया गया है आपकी, जैसे चंद्रमा की कलाएं होती हैं उसी प्रकार शुक्र की भी कलाएं होती हैं, जो आपके एनसीईआरटी के बुक में दिखाया गया है। अब चलिए आगे पढ़ लेते हैं पृथ्वी। अगर पूछते हैं कि सौर परिवार में ऐसा एक कौन सा ग्रह है जहाँ पे जीवन संभव है, तो कौन सा ग्रह? पृथ्वी। पृथ्वी एकमात्र एक ऐसा ग्रह है जहाँ पे क्या जीवन संभव है। तो और पृथ्वी को किस उपनाम से जानते हैं? तो पृथ्वी को नीला हरा ग्रह भी कहते हैं। तो कई बार पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन से ग्रह को नीला हरा ग्रह कहते हैं, तो किसको हम बोलते हैं? पृथ्वी को। पृथ्वी को नीला हरा ग्रह क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे सेवेंटी परसेंट भाग में क्या जल है और बाकी में क्या स्थल है, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? नीला व हरा ग्रह भी कहते हैं। और पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है। जैसे क्या होता है, ग्रह होते हैं, ग्रह क्या करते हैं? घूर्णन करते हैं। तो पृथ्वी भी क्या करे? घूर्णन करने के साथ साथ जो अपनी अक्ष है उस पर क्या है? झुकी हुई है। अब झुकी हुई के कारण क्या होता है? पृथ्वी के सतह पर मौसम परिवर्तन होता रहता है। तो अगर आपसे कभी पूछते हैं कि पृथ्वी के सतह पर मौसम परिवर्तन क्यों होता है, तो पृथ्वी के सतह पर मौसम परिवर्तन होने का मुख्य कारण यही है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर कुछ झुकी हुई है। इसी कारण पृथ्वी पर क्या होता है? मौसम परिवर्तन होता रहता है। जैसे हमारे यहाँ होता है कभी सर्दी होती है, जैसे अब वर्तमान में क्या चल रही है? गर्मी चल रही है, कभी ठंडा प्रदेश, कभी सर्दी, कभी गर्मी, तो ऐसा क्या होता है? अलग अलग मौसम में परिवर्तन होता रहता है। ये किस कारण होता है? क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, इस कारण क्या होता है? पृथ्वी में मौसम परिवर्तन होता रहता है। अगर आप पूछते हैं पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है, तो चंद्रमा। जैसे पृथ्वी किसकी परिक्रमा करती है? सूर्य की। इसी प्रकार चंद्रमा किसकी परिक्रमा करता है? आपके ग्रह। ग्रह कौन है? पृथ्वी। पृथ्वी एक ग्रह जिसकी परिक्रमा कौन करता है? चंद्रमा। तो चंद्रमा क्या हो गया? पृथ्वी का उपग्रह हो गया। अब चलिए हम पढ़ लेते हैं मंगल के बारे में। मंगल का एक उपनाम के नाम से जानते हैं, इसे लाल ग्रह भी कहते हैं। जैसे आपने उसको पढ़ा, शुक्र को क्या बोलते हैं? भोर या सांझ का तारा बोलते हैं। पृथ्वी को क्या बोलते हैं? नीला या हरा ग्रह कहते हैं। उसी प्रकार आपके मंगल को, मंगल को क्या बोलते हैं? लाल ग्रह भी कहते हैं। और मंगल के आपके दो उपग्रह हैं, इस पॉइंट को याद रखना है। अब चलिए आगे पढ़ लेते हैं बृहस्पति के बारे में। बृहस्पति या सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह है। अगर आपसे कभी पूछते हैं कि सौर परिवार का लघुत्तम ग्रह कौन सा है, तो भी मैंने आपको बताया लघुत्तम ग्रह कौन सा है? बुध है। और सौर परिवार का बृहत्तम या सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह आपका कौन सा है? बृहस्पति। और बृहस्पति के चारों ओर जो होते हैं वलयाकार छल्ले पाए जाते हैं और इसके क्या चार बड़े उपग्रह भी हैं। तो कई बार क्या होता है, बृहस्पति के उपग्रह से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे आपके एनसीईआरटी के बुक में इमेज भी दिखाई कि बृहस्पति है और उसके चार बहुत बड़े उपग्रह हैं। तो कई बार ऐसे पूछ सकते हैं कि बृहस्पति के कितने मुख्य रूप से काफी बड़े उपग्रह कौन से जिन्हें हम आसानी से देखा जा सकता है, तो कौन से? चार बड़े उपग्रह।
चलिए पढ़ लेते हैं बृहस्पति के बारे में आपके एनसीईआरटी के बुक में क्या लिखा हुआ है। क्या बृहस्पति सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह है। यह ग्रह इतना बड़ा है कि लगभग तेरह सौ पृथ्वियां इस विशाल ग्रह के भीतर रखी जा सकती हैं। परंतु बृहस्पति का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का लगभग 318 गुना है और यह अपने अक्ष पर अत्यधिक तीव्र गति से घूर्णन करता है। इसमें आपको दो पॉइंट याद रखना है। पहला क्या ये कितना बड़ा है, ये लगभग इतना बड़ा है कि इसमें कितनी तेरह सौ पृथ्वी को क्या कर सकते हैं, रखा जा सकता है। और अगर पूछते हैं कि सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह किसको कहते हैं, बृहस्पति को कहते हैं। अब आगे पढ़ लेते हैं, क्या आप पृथ्वी के विषुवत वृत्त से तो परिचित होंगे। कह रहे जो पृथ्वी में विषुवत वृत्त होते हैं आप उसी से तो जानते ही होंगे। विषुवत वृत्त के तल को पृथ्वी का विषुवतीय तल कहते हैं। जो विषुवत वृत्त होता है उसी का जो तल होता है उसको क्या बोलते हैं, पृथ्वी का विषुवतीय तल कहते हैं। जैसे आपके एनसीईआरटी की बुक में इसकी इमेज दिखाई गई है कि पृथ्वी अपने झुके हुए अक्ष पर घूर्णन करती है। जैसे अभी मैंने आपको क्या बताया कि पृथ्वी क्या करती है, अपने अक्ष पर झुकी हुई है, उसी झुके हुए अक्ष पर क्या करती है, घूर्णन करती है, जिसके कारण क्या होता है, मौसम परिवर्तन होता रहता है। जैसे यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं कि पृथ्वी का ये विषुवतीय तल है और ये आपका क्या है, उसका उत्तर दिशा में, और ये दक्षिण दिशा है, और ये आपकी पृथ्वी का कक्षीय तल है जहाँ पे क्या कर रही है, घूर्णन कर रही है। तो कई बार पूछ सकते हैं कि पृथ्वी में मौसम परिवर्तन क्यों होता है, तो मैंने अभी आपको बताया क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, इस कारण क्या होता है, पृथ्वी में मौसम परिवर्तन होता रहता है। अब चलिए पढ़ लेते हैं शनि के बारे में। शनि, इसका रंग कैसा है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। इसका रंग हल्का पीला है और शनि के क्या अनेक उपग्रह हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि शनि के बारे में क्या लिखा है, बृहस्पति के परे शनि है। जैसे उसका सीक्वेंस का है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये आपका सीक्वेंस है ना ग्रहों का। तो बृहस्पति के पास कौन सा ग्रह है, शनि है। आपको ये सीक्वेंस हमेशा याद रखना है। कई बार क्या होता है, इससे अरेंजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे इसके पहले वाली वीडियो मैंने आपको इमेज लगा के समझाया था कि इसका अरेंजमेंट कैसा है। अगर आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लीजिए, वहाँ पे मैंने आपको इमेज लगा के पूरा अरेंजमेंट समझाया था सौर परिवार के बारे में। कह रहे जो रंग में हल्का पीला सा प्रतीत होता है, तो शनि दिखने में कैसा है, हल्का पीला सा। इस ग्रह में रमणीय वलय पाए जाते हैं। शनि में क्या होता है, वलयाकार छल्ले पाए जाते हैं, जिसके कारण ये ऐसे अद्वितीय बनाते हैं। तो पूछ सकते हैं ऐसा कौन सा ग्रह है जिसमें क्या होता है, वलयाकार छल्ले पाए जाते हैं, तो कौन सा, शनि। अब चलिए हम पढ़ लेते हैं अरुण के बारे में। तो सबसे पहले आपको पता है अरुण की खोज किसने की थी। अरुण की खोज की थी विलियम हर्शेल द्वारा। किसने की थी, विलियम हर्शेल द्वारा। वैसे आपके एग्जाम में खोज से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। क्या अन्य ग्रहों की अपेक्षा इसका अक्षीय झुकाव अधिक है। क्या होता है, बाकी ग्रह तो सारे झुके हैं लेकिन इसका अक्षीय झुकाव क्या काफी अधिक है, इस कारण इसको लेटा हुआ ग्रह भी कहते हैं। इस उपनाम को याद रखना है। कई बार पूछ सकते हैं इनमें से किस ग्रह को आप लेटा हुआ ग्रह भी कहते हैं, तो किसको बोलते हैं, अरुण को।
अरुण को क्या बोलते हैं? लेटा हुआ ग्रह भी कहते हैं। और शुक्र व अरुण सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करते हैं। इस पॉइंट को याद रखना है। जैसे अभी मैंने आपको शुक्र में बताया था, ये परिक्रमा कैसे करते हैं? पूर्व से पश्चिम की ओर। इसके अलावा और कौन सा ग्रह है जो इसकी परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करते हैं? तो कौन सा? शुक्र व अरुण। दो एक ऐसे ग्रह हैं जो सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करते हैं। और शुक्र को हम दो उपाधियों के नाम से किस नाम से जानते हैं? भोर का तारा या साँझ का तारा के नाम से भी जानते हैं। किसको? शुक्र को। अब चलिए आगे बढ़ लेते हैं वरुण के बारे में। तो आपसे पूछ सकते हैं वरुण की खोज किसने की थी? तो वरुण की खोज की थी जर्मन खगोल शास्त्री थे जोहान गॉले ने। जर्मन के खगोल शास्त्री थे जोहान गाले। इन्होंने क्या किया था? वरुण की खोज की थी। वरुण के मुख्य रूप से तेरह उपग्रह, जिसमें क्या दो उपग्रह आपके प्रमुख है। इन दोनों की याद रखना, टाइटन और मेरिड। टाइटन और मेरिड दो प्रमुख उपग्रह हैं जो किसके हैं? वरुण के। तो कई बार पूछ सकते हैं तो टाइटन किसका उपग्रह है तो किसका? वरुण का। या मेरिड किसका उपग्रह है तो किसका? वरुण का है। अब चलिए इस तरह से आपने ग्रहों के बारे में जान लिया। अब आपके सौर परिवार में मैंने आपको बताया था ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, उल्कापिंड, ये सारे भी सम्मिलित होते हैं। तो इससे पहले आपने ग्रहों के बारे में जाना, सौर परिवार क्या होता है, सौर मंडल क्या होता है, तारे क्या होते हैं, तारा मंडल क्या होता है, ये सब आपने इससे पहले वाले पार्ट में जाना था। इसमें आपने ग्रहों से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट जाने। अब हम पढ़ लेते हैं क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं। जैसे आपने सौर परिवार में पढ़ा था कि क्षुद्र ग्रह होते हैं। फिर मंगल तथा बृहस्पति के कक्षाओं के मध्य अनेक छोटे छोटे पिंड होते हैं जो क्या करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं, जिससे आप क्या बोलते हैं, क्षुद्र ग्रह। जैसे मैं अभी आपको सीक्वेंस मैंने बताया था, सीक्वेंस क्या होता है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, यही आपका सीक्वेंस है। तो अगर मंगल और बृहस्पति जो कक्षाएं होती हैं इनके मध्य में छोटे छोटे पिंड पाए जाते हैं। वो ये पिंड क्या करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं और इन्हीं को क्या बोलते हैं आप, क्षुद्र ग्रह बोलते हैं। तो कई बार पूछ सकते हैं कि क्षुद्र ग्रह की स्थिति कैसी होती है, कहाँ पे स्थित होते हैं, तो मंगल व बृहस्पति की कक्षाओं के मध्य स्थित होते हैं। कौन से? क्षुद्र ग्रह। और क्षुद्र ग्रह को ग्रहिकाएं भी बोलते हैं। कई बार ऐसे पूछ सकते हैं कि ग्रहिकाएं कहाँ स्थित होती हैं, तो बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है कि ग्रहिकाएं क्या है। क्षुद्र ग्रह को ही क्या बोलते हैं, ग्रहिकाएं भी बोलते हैं। अब चलिए पढ़ लेते हैं धूमकेतु या पुच्छल तारा के बारे में। जैसे आपने पुच्छल तारा के बारे में सुना होगा या पढ़ा होगा कि धूमकेतु भी हमारे सौर परिवार के सदस्य हैं। ये अत्यंत विशाल परवलयी कक्षाओं में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। धूमकेतु भी क्या करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं। और धूमकेतु चमकीले सिरे व लंबी पूंछ वाले होते हैं। इस पॉइंट को याद रखना है। धूमकेतु क्या होता है, चमकीले सिरे व लंबी पूंछ के वाले होते हैं। जिससे क्या होता है कि आपके एनसीईआरटी की बुक में एक इमेज दी हुई है, किसकी इमेज दी हुई है, आपके धूमकेतु को। और एक आपका हेले, हेले एक प्रकार का धूमकेतु जब कब देखा गया था, 1986 में। तो पूछ सकता है कि हेले नामक उप धूमकेतु को कब देखा गया था, तो कब देखा गया था, 1986 में। या पूछ सकते हैं इनमें से कौन सा एक प्रकार के धूमकेतु का नाम है, तो अगर उसमें ऑप्शन में हेले है तो हेले आपका क्या प्रकार का धूमकेतु है।
चलिए आगे पढ़ लेते हैं उल्का पिंड क्या होते हैं। उल्का भी एक प्रकार के पिंड है जो क्या करते हैं, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। अब जब ये सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं तो कभी कभी क्या होता है, उल्का पिंड पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं। अब जब ये उल्का पिंड क्या होता है, पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो वायु के घर्षण से गर्म हो जाते हैं, क्योंकि आप सबको पता है यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स कार्य करता है। अब जब फ्रिक्शन फोर्स से गर्म हो जाते हैं तो इनसे क्या होता है, अत्यंत ऊष्मा जो होती है उत्पन्न होती है। अब जब ऊष्मा उत्पन्न होती है तो इसमें बहुत ज़्यादा चमकने लगते हैं, प्रकाश उत्पन्न होता है, जिससे आप क्या बोलते हैं, उल्का पिंड। जैसे आपने कई बार सुना भी होगा कि बहुत सारे उल्का पिंड क्या होते हैं, पृथ्वी में गिर जाते हैं या कई बार क्या होता है आते हैं, तो इन्हें क्या होता है, टूटता हुआ तारा भी बोलते हैं। टूटता हुआ तारा क्यों बोलते हैं, क्योंकि तीव्र गति से चल रहा होता है, तो इसलिए आपका होता क्या है, वैसे उल्का पिंड होता है। इस तरह से आज आपने इस टॉपिक का सेकंड पार्ट को भी कंप्लीट किया। वीडियो को पूरा एंड तक देखिए तथा इस टॉपिक के नोट्स बना लीजिए। अगर अभी तक आपने इससे पहले के टॉपिक के वीडियो नहीं देखे तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट से जाके देख लीजिए। हमारे चैनल पे ctet एग्जाम के लिए सीडीपी की क्लासेस चल रही हैं, सीडीपी के शॉर्ट रिवीजन क्लासेस चल रही हैं, ईवीएस पेडागॉजी की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है, ईवीएस के theory classes NCERT based complete हो चुके हैं, मैथ पेडागॉजी की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है, हिंदी पेडागॉजी की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है, ctet एग्जाम के लिए जूनियर लेवल के लिए साइंस और एसएसटी की क्लासेस चल रही हैं। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी डिस्कस किए जा रहे हैं। आप इन सारी क्लासेस को देखते रहिए, नोट्स बनाते रहिए और रेगुलरली वे पे रिवीजन करते रहिए। और अगर आपको पीडीएफ फॉर्म में नोट्स चाहिए तो हमारा Telegram channel let's start study को सर्च करके ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको पीडीएफ फॉर्म में नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं। और अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दूसरे फ्रेंड के साथ भी शेयर करें और आप जो भी वीडियो के लिए फीडबैक देना चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स के द्वारा दे सकते हैं। Okay friend, thank you for the watching my video.